हेलो एवरिवन दीपा वली की आप सभी को डेर सारी शुब कावना हैं तो यहां पे हमारी दीपा वली की जो पूजा थी वो हो चुकी है दीपा वली की पूजा हम लोग धंतेरस के दिन ही करते हैं तो मम्मी यहां पे पूजा कर चुकी थी और बाकी सब हर जगे दिये जो है वो मैं रख दे रही थी और उपर की कैंडिल जो है भाई ने जला दिया था धिरे-दिरे करके ऐसे ही काफी टाइम भी हो जाता है दीपा हो या फिर कोई भी दिवार हो दिवाली में तो खास करके काफी रात हो जाती है और फिर बहुत अच्छा भी लगता है उपर च्छत पर जाओ किती अच्छी रोशनी मिलती है यहां पर हम अभी आ गए हैं अपने मंदिर में मंदिर को मैंने इस तरीके से डेकृट किया है त उमेद करते हूं कि आपको पसंद जरूर आया होगा मेरा जो मंदिर है वो कैसा है कॉमेंट करके जरूर बताएगे का और यहां पर जब हम लोग च्छत पर गए ना तो वहां पर इतना सुन्दर इतना अच्छा सजाया था सभी ने अपने घरों को और हमारा घर तो भी बनी रहा था यह वीडियो जो है वो 2020 की है मेरे पास पड़ी हुई थी उसक्ट मैं डाल नहीं पाई थी क्योंकि फोड़ी प्राबलम हो गई ती गर में तो इसलिए मैंने अभी डाल दिया है और यह वीडियो जो है वू भाई के फोन में था तो उससे लेकर मैंने डाला है मेरे पास था भी नहीं तो अचानक से उसको पता चला कि है तो इसलिए मैंने डाल दी है तो चलिए आप लोग दिवाली एंजॉय कीजी फ्रेंड्स कैसे हमने मनाई प्रेंडरे आपटर कि अथेंगि करेंग की अथे आप अटेंडरे गदियार एंग्रव मांग् मैं तो गाइज हम लोग आए हैं चछत पे और यह देखे लाइट लगी हुई है फिलाल यहां पर दम चमका दिया है दम घर को कोई बात नहीं आधा दूरा बना है उसके बाद भी कोई बच्छे से एकदम रोशनी से चमका दिया है और यह हमारे भाई साब दिया जला रहे हैं हमने जितना जलाना था जला लिया है अब इनकी बारी है अब यह जला रहे है और यह देखो भाई हैपी दिवाली आप सभी को हैपी धन तेरस दिवाली ली हम बताओंगी ना मेरे जो फेस है वो बहुत हलका हलका सारा है यहां पर पता नहीं आप लोगो को क्लियर तो दिखनी रहा होगा फिलाल यह देखो मैं कैसी बनी हूँ लाल लाल आए और गजानन महराज आप सबी की सारी मनों कामनाएं पूर करें यहीं कहूंगी मैं अभी चलते हैं नीचे और आपको थोड़ा सा नीचे से दिखाते हैं अपने घर का लुक कैसा है क्या है ज्यादा कुछ नहीं बस थोड़ा सा इस पार मुझे लगता है कि सबसे ज्यादा हम लोगों ने इसी बार थोड़ा सा डेकॉरिशन ज्यादा किये होता है जब घर नया नया बन जाता है तो यह होता है कि अच्छे से घर को सजाएंगे लेकिन दिवाली की दिन सजाते तो और ज्यादा मझाती हम लोग दिवाली नहीं मनाते हैं फ्रेंट्स किसी वज़े से म है वो आपको बता दूंगे किसी वीडियो में क्यों नहीं मनाते हैं नहीं मनाते कोई चीज ना तो वो दिन अच्छा नहीं लगता है ऐसा लगता है कि जैसे काश मनाते और कभी अभी ऐसे मौके भी आया ना कि मतलब दिवाली हमारे हम मनाई जाए लेकिन फिर वो चूप ग सब्सक्राइब करते हैं और यह देखो हमारी सिस्टर जी यहां पर कैंडल से लेकर कड़ी वही है और आज ज्यादा कुछ हम बहुत ज्यादा थक चुके थे तिसलिये तैयारी व्यारी कुछ किये नहीं बस पूजा पाट किये भालकी फुल कि ममी ने किया जो भी किया है और थोड़ा बहुत मैंने भी कर लिया है और यह देखो फ्रेंट से हम लोग जा रहे है नीचे यहां पर भी दिया वे जला दिया है और यह देखो अंदर लाइट वेट जल रही है चलो नीचे चलो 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 बटा और जब दिये जलते है न तो इक अलक्षी खुशी होती अलक्षी रोशनी होती तो बड़ा मन प्रिशन हो जाता है और सब लोग कहां है यह क्या कर रहे हो नंदू केंडिल जला रही हो अर्टी गवर राहाँ जाया सबस्के सबस्किलिए ने चेपन के बाग्रेंगें अबस चोड़ तो चूड़ तो बस कि देखो गया न आ काम्यावड ने लिए मझले निर का इयारा। व उुुली चौह है। कि पृँट Umi युट प्रेंड्स कुछ इस तरीके से हमने अपने घर को सजाया है और बहुत सुन्दर लग रहे हुझे तो बहुत जादा ही अपने अपने घर को सजाया है अटा दिया है और घर को इतना अपसा दिखाया है और तो फ्रेंड्स हैपी दिवाली और धन्तेरस की आप सभी कुछ हिर्शारी शूप कामना है और कैसा लगा बताइए का जरूर कॉमेंट करके तो इस वीडियो को करते हैं यहीं पैंट फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट